आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ भरता की स्पेशल रेसिपी। आलू को परवल के साथ बनाएंगे एकदम सिंपल तरीके से, लेकिन स्वाद बिल्कुल अलग आता है, बहुत बढ़िया स्वाद आता है। मैंने इसको ट्राई किया, मुझे बहुत पसंद आए। मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसको शेयर करूँ। चलिए बनाते हैं झटपट से बन जाने वाले इस भरते को। यहाँ पर मैंने आलू को पहले से छील लिया है और परवल को भी ऊपर का छिलका होता है ना पतला, हल्के हल्के चाकू से उसको छील लिया है। उसके बाद अच्छे से धो लिया है। इसके बाद इसको कुकर में डालेंगे। कुकर में डालेंगे, इसमें नमक वगैरह अभी कुछ नहीं डालेंगे, बस 1 कप आपको पानी डाल देना है। पानी इतना डालना है ना कि आलू और परवल अच्छे से डूब जाए। देखिए कुकर के ऊपर भी डिपेंड करता है, छोटा बड़ा है तो उस हिसाब से पानी डालें। ढक्कन को बंद करके यहाँ पर 2 से 3 सीटी लगा देंगे। परवल आलू अच्छे से पक जाना चाहिए, उतना सीटी लगाना है। तो यहाँ पर कुकर ठंडा होने के बाद खोलेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, जो परवल है ना उसका पानी निकल जाए उसके लिए यहाँ पर हम परवल को दूसरे बर्तन में निकालेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ और उसके बाद देखिए मैं परवल को कैसे काट रही हूँ। इससे जो परवल का पानी होता है ना वो निकल जाता है। परवल को जब इस तरीके से उबाल कर बनाते हैं तो उसके अंदर पानी चला जाता है और उसको ऐसे काट देंगे ना तो भरता बनाने से पहले ऐसे पानी को, परवल को काट दें जिससे कि उसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। आलू को नहीं काटना है, बस सिर्फ परवल को कट करना है इस तरीके से। तो मैंने सभी परवल को इस तरीके से काट लिया है। गर्म है इसीलिए हाथ भी थोड़ा सा जल रहा है, मैं इसे पकड़ रही हूँ। उसके बाद फटाफट से इसको भूनेंगे, मतलब इसका भरता बनाएंगे। कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें 3 से 4 चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही अच्छे से गर्म होता है उसमें जीरा डालेंगे। 1/4 चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को अच्छे से पकने देंगे। उसके बाद उसमें कटा हुआ हरी मिर्च डालेंगे। तीखा अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये छोटा छोटा हरी मिर्च था तो मैंने 4 डाल दिया था। हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे। अगर आप लहसुन प्याज वाले बनाना चाहते हैं तो मिर्ची के साथ प्याज को भी अच्छे से भून लें यहीं पर। इसके बाद यहाँ पर टमाटर को थोड़ा सा चला लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी डालेंगे कलर के लिए, बहुत ही मामूली सा डालना है, मसाले वगैरह ज़्यादा नहीं डालना है। और थोड़ा सा यहाँ पर जीरा पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास चाट मसाला है तो वो यहाँ पर डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। नमक भी डाल देंगे हम, जिससे कि जो टमाटर है वो भी अच्छे से पक जाए। यहाँ पर मैं इसमें नमक डाल के अच्छे से पका लिया मैंने। अब हमने जो परवल और आलू को पहले से काट कर तैयार करके रखा है उबाल के, वो डालेंगे और इसको 3-4 मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। इसका आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को मैं इसमें डाल देती हूँ। आलू परवल को ऐसे मिलाते हुए आलू को मैं यहाँ पर तोड़ देती हूँ स्पून से, जिससे इसको भूनने में आसानी होगी और नमक भी अच्छे से मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से तोड़ दिया है और यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल दें। तो इतना परवल और आलू के लिए आधा चम्मच नमक लग जाएगा।
मैं यहाँ पर नमक भी डाल देती हूँ। उसके बाद फिर से इसको अच्छे से भूनेंगे। यही भुना हुआ भूनना ज़रूरी होता है इस रेसिपी को बनाने में, मतलब इस भरते को बनाने में। आँच को मीडियम पर रख रहे थोड़ी देर के लिए इसको ज़रूर भुनें इस तरीके से। तीन से चार मिनट तक टमाटर के साथ आलू और परवल को भूनना है। थोड़ा बहुत जो परवल का पानी होता है ना, वो सूख जाएगा, आपका भरता स्वादिष्ट बन जाएगा। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर ये पोटैटो मैशर होता है ना, इससे मिक्स कर रही हूँ। आपके पास नहीं है पोटैटो मैशर तो आप इसको ठंडा कर लें, उसके बाद हाथ से ही इसको अच्छे से मिला लें गैस को बंद करके। यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारा जो बहुत ही लाजवाब अलग सा बनने वाला भरता है वो बन के तैयार हो जाएगा। आलू का भरता तो आप कई बार खाए होंगे। एक बार मेरे कहने पर परवल के साथ आलू का भरता बनाइए। हमारे इधर इसे आलू का चोखा, परवल का चोखा भी बोलते हैं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। अगर आपको लिट्टी पसंद है ये उसके साथ भी अच्छा लगेगा, नहीं तो ऐसे दाल चावल के साथ भी इसको खाइएगा, उसके साथ भी अच्छा लगेगा। रोटी पराठा के साथ तो अच्छा लगेगा ही, सभी को अच्छा लगता है। भरता ऐसा रेसिपी है कि इसको आप किसी के भी साथ साइड डिश में ले सकते हैं। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सा बन के तैयार है। अगर आपके पास धनिया का पत्ता है तो यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर से धनिया का पत्ता स्प्रिंकल कर दें, उससे और भी ज़्यादा स्वाद बढ़ जाएगा। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने अभी नहीं डाला। तीखा कम खाते हैं तो मिर्ची कम डालें, ज़्यादा खाते हैं तो मिर्ची बढ़ा दें। बस इतना ही ध्यान रखना है। आपका जो भरता है बहुत ही झटपट और लाजवाब बनेगा। अगर वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।